इजराइल हमास युद्ध में इस वक्त की बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। हमास का दावा है कि gaza पट्टी पर रात भर चली इजराइल की एयर स्ट्राइक में उसके 200 लोगों की जान चली गई। इजराइल की सेना ने उत्तरी gaza पट्टी पर महज आधे घंटे में ताबड़तोड़ 100 मिसाइलें दाग दी। दावा किया जा रहा है कि इस भीषण हमले में हमास के कई अहम ठिकाने तबाह हो गए और कई इमारतें भी बर्बाद हो गई। उत्तरी gaza पर यह अब तक का सबसे भीषण हमला बताया जा रहा है। इजराइल हमास युद्ध से जुड़ी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। इजराइल के हमले में 200 लोगों की मौत का दावा किया गया, क्योंकि महज आधे घंटे के अंदर 100 मिसाइलें इजराइल की तरफ से वहां दाग दी गई और यही वजह है कि अब तक का सबसे भीषण और सबसे क्रूर हमला बताया जा रहा है, जिसमें 200 लोगों की जान गई है। इजराइल की एयर स्ट्राइक पर हमास की तरफ से ये बड़ा दावा, 30 मिनट में 100 मिसाइलें इजराइल ने दागी और इसमें 200 लोगों की जान चली गई है। ये बहुत बड़ा हमला बताया जा रहा है और अब तक जितने भी हमले हुए हैं उसमें सबसे भीषण हमला इजराइल की तरफ से इसे माना जा रहा है। इजराइल की ताबड़तोड़ कार्रवाई लगातार जारी है और इजराइल के स्टेरोड शहर में स्कूल में भी बंकर बनाए गए हैं ताकि बच्चे इनमें छिपकर अपनी सुरक्षा कर सकें।
ये स्कूल का इलाका है, बच्चों की संख्या अधिक होती है और अंदर से आपको तस्वीरें दिखा दें। अंदर से करम जी इसी तरह के शेल्टर, ये अंदर यहाँ बच्चे आ जाते हैं और अपने आप को छुपा लेते हैं। अगर मिसाइल की आवाज आती है, सिर्फ 15 सेकंड का वक्त होता है अपने आप को बचाने के लिए। यहाँ लोहे के बेंच भी बनाए गए हैं। तो ये तैयारी की गई है एस्डेरोट की। हर जगह बॉम्ब सेल से अपने आप को तैयार किया है एस्डेरोट ने, मिसाइल से तैयार रखा है अपने आप को एस्डेरोट ने। लेकिन बावजूद इसके जब युद्ध की घोषणा हुई है तो तमाम लोग शहर छोड़ के जा चुके हैं, क्योंकि अगर बहुत बड़ा हमला होता है तो शायद छोटे मिसाइल से तो ये बॉम्ब शेल्टर बचा लेंगे लोगों को, लेकिन बड़े युद्ध की स्थिति में शायद ये भी नाकाफी पड़ जाए।
तो इजराइल में स्कूल हो या बस स्टैंड, हर जगह बॉम्ब शेल्टर बनाए गए हैं ताकि लोग बंकर में छिपकर अपनी सुरक्षा कर सकें।
तो बाजार हो या स्कूल या फिर और भी कोई सार्वजनिक जगह, हर जगह बॉम्ब शेल्टर आपको दिखेगा। ये इस वक्त हम लोग एक स्कूल के पास हैं और यहाँ देख सकते हैं इस स्कूल के बाहर, स्कूल की दीवारें तो कंक्रीट से बनी ही हुई हैं, लेकिन बाहर में किस तरह की तैयारी है वो हम आपको दिखाते हैं। बस स्टैंड के बाहर जब यहाँ से बच्चे स्कूल से बाहर निकलते हैं या आते हैं, वहाँ किस तरह की तैयारी है। एक जगह 4 शेल्टर बना है, ये देखिए। और जो शेल्टर बने होते हैं उसमें कुछ ना कुछ अच्छी आकृतियां भी बनी होती है। यहाँ फूल की आकृति आपको दिख रही है, ये देखिए। यहाँ एक ही जगह 4 शेल्टर है। इस तरह से एस्डेरोट ने अपने आप को तैयार किया है बॉम्ब और मिसाइल के खिलाफ। इसीलिए दुनिया में बॉम्ब शेल्टर की राजधानी के तौर पर यह शहर जाना जाता है, क्योंकि 2001 से लगातार मिसाइल के हमले यहाँ किए जा रहे हैं।